Hello guys and welcome back. So बहुत सारे लोग मेरा नाम जानना चाहते हैं। सो, मेरा नाम अनु है, it's my nickname. तो स्टोरी स्टार्ट होती है हमारी फीमेल लीड स्माइल से। यहाँ पर वो भाग भाग कर जा रही होती है, इतने में ही वो हमारे मेन लीड बाज से टकरा जाती है। तभी बाज कहता है कि ये लड़की इतनी जल्दी में कहाँ है। दरअसल स्माइल अपने क्लब जाना चाहती थी, अगर वो आज एप्लीकेशन फॉर्म जमा नहीं करेगी तो अपनी फ्रेंड से एक साल पीछे रह जाएगी। इसके बाद उसे ईयर रिपीट करनी होगी। इतने में ही वो लिफ्ट की तरफ भाग कर जा रही होती है। तभी यहाँ पर हमारा second main lead Cairo lift को रोक लेता है और कहता है कि मैंने तुम्हारे लिए रोक लिया। इसके बाद स्माइल उसे thank you बोलती है और वो यहाँ पर कायरो को ही देखी जा रही थी because Cairo काफ़ी ज़्यादा हैंडसम था। तो नोटिस करता है। इतने में ही वो आंखें फेर लेती है और कहती है कि मैं किसी को नहीं देख रही, बट वो फिर भी कायरो को ही देखे जा रही थी। तभी कायरो अपना इंट्रोडक्शन करवाता है। स्माइल कहती है कि मैं फर्स्ट ईयर में हूँ, मैं फ्रेशर हूँ। इतने में ही ये दोनों बातें कर रहे थे और लिफ्ट ख़राब हो जाती है, लिफ्ट में लाइट जलने बुझने लगती है। स्माइल काफ़ी ज़्यादा डर जाती है। कायरो कहता है कि मैं किसी को फ़ोन करके बुलाता हूँ। स्माइल कायरो के ऊपर चढ़ जाती है और कहती है कि उसे बहुत डर लग रहा है, अगर लिफ्ट नीचे गिर गई तो वो दोनों ही मर जाएंगे। तभी कायरो कहता है कि चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, सब कुछ सही होगा। जब गेट खुलता है तो बाहर सारे लोग खड़े थे मदद करने के लिए, बट इन दोनों को ऐसी हालत में देखते हैं। तभी सभी कहते हैं कि क्या हमने तुम दोनों को डिस्टर्ब कर दिया, न्यू कपल्स। तभी यहाँ पर स्माइल शर्मा जाती है और कहती है कि नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, हम ऐसा कुछ कर ही नहीं रहे थे। जब स्माइल बाहर आती है तो कायरो उसे अपने क्लब में ज्वाइन करने के लिए बोलता है और कहता है कि अगर तुम्हें पियानो प्ले करना आता है तो तुम हमारे क्लब को ज्वाइन कर सकती हो, तुम काफ़ी क्यूट हो। तभी स्माइल तो इसी बात से स्माइल करने लगती है कि इसने मुझे क्यूट जो बोला। हम स्माइल को उसकी बेस्ट फ्रेंड ओनी के साथ देखते हैं। यहाँ पर ये दोनों काफ़ी टाइम से बेस्ट फ्रेंड हैं और ओनी बताती है कि दरअसल वो एक लड़की बैच को पसंद करती है, तो हम दोनों ने कॉन्ट्रैक्ट साइन किया था कि जिएंगे तो साथ में, मरेंगे तो साथ में, मतलब ऐसा कुछ नहीं कि हमें साथ में ही अपने बंदे को पटाना है, हम सुख में भी साथ में रहेंगे और अपने सैडनेस में भी। तो वो कहती है कि मैं उसे प्रपोज़ करने जा रही हूँ, तुम भी उसे करोगी। इतने में ही दोनों एक एक कंगारू वाला टेडी बियर लेकर प्रपोज़ करने पहुँच जाते हैं। स्माइल कायरो का पीछा करती है, तभी कायरो उसे नोटिस कर लेता है और कहता है कि क्या बात है। स्माइल जाकर उसे वो कंगारू वाला टेडी बियर देकर प्रपोज़ कर देती है और कहती है कि I like you. तभी कायरो उसे किस करता है और कहता है कि ये सही नहीं था। तभी कायरो कहता है कि तुम्हारे लिप्स काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट हैं, बट इन्होंने मेरे हार्ट बीट को तेज़ नहीं किया। मैं तुम्हें तब पसंद करूँगा जब तुम मेरी हार्ट बीट तेज़ कर दोगे, तो इसके बाद तुम्हें प्रैक्टिस करनी चाहिए। तभी स्माइल कहती है कि अच्छा ऐसा क्या, मुझे ये सब भी करना होगा। तभी कायरो कहता है कि हाँ बिल्कुल, तभी तुम मुझे डेट कर सकती हो। उसके बाद उसे रिजेक्ट कर देता है और कहता है कि तुम बस क्यूट ही हो।
बैट्स भी ओनी को रिजेक्ट कर देता है ये कहकर कि उसकी एक ऑलरेडी एक गर्लफ्रेंड है। तब ये दोनों दिल टूटे प्रेमी रूफटॉप पर मिलते हैं। इन्हें पता चलता है कि इन दोनों के ही क्रश ने इन दोनों को रिजेक्ट कर दिया है। इसके बाद स्माइल कहती है कि उसे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है कि आखिर वो कायरो की हार्ट भी तेज़ कैसे करे, उसे तो आता ही नहीं है। कायरो ने उसे किस भी किया बट ऐसे ही कोई बात हुई नहीं। तभी उन्हें अपने टेडी बियर में एक पोस्टर मिलता है, boy for rent, मतलब यहाँ पर ये एक बॉयफ्रेंड रेंट पर ले सकती हैं। तभी यहाँ पर उसकी फ्रेंड ओनी कहती है कि हमें ये सब करना चाहिए, मैं एक बॉयफ्रेंड रेंट पर लूँगी और मैं तुम्हें भी दिलवाऊंगी। तभी स्माइल कहती है कि नहीं, उसे ये सब नहीं करना। तब उसकी फ्रेंड उसे मना लेती है और कहती है कि हमें एक बार तो करना चाहिए। इतने में ही उनके हाथ से पोस्टर नीचे गिर जाता है। जब स्माइल उस पोस्टर को नीचे लिखने के लिए जाती है तो यहाँ पर अपनी सेकंड फीमेल लीड हम लिज से मिलते हैं। बाज की गर्लफ्रेंड कोई और नहीं बल्कि लिज ही है। यहाँ पे लिज बात से काफ़ी खुश बात करने की कोशिश करती है बट उसका कांटेक्ट सही से हो नहीं पाता और उसे कहीं ना कहीं ऐसा लगने लगता है कि बैट्स उसके साथ चीट कर रहा है। यहाँ पर उसे भी पोस्टर मिलता है तो दोनों ही इस पोस्टर के लिए झगड़ने लगती हैं because smile को तो वो चाहिए था। इतने में ही लिज भी उसमें इंटरेस्टेड हो जाती है। ये दोनों खींचातानी में उसको फाड़ देती हैं और एक आधा आधा लेकर अपने रास्ते चली जाती हैं। इसके बाद स्माइल उस जगह पर पहुंचती है जहां पर वो बॉयफ्रेंड रेंट पर ले सकती है। यहाँ पर उसके मैनेजर उससे बात करते हैं और उससे कॉन्ट्रैक्ट साइन करवाते हैं। यहाँ पर उसने कई सारी कंडीशन भी लिखी थी कि आखिर उसे बॉयफ्रेंड कैसे टाइप का चाहिए, मतलब वो हर टाइप का बॉयफ्रेंड यहाँ पर मिलता है रेंट पर। तभी उसके मैनेजर कहते हैं कि आपकी जो विश है वो फुलफिल की जाएगी। आपका रेंटेड बॉयफ्रेंड आपकी विश को फुलफिल नहीं कर पाया तो आपको अपना जो पैसा है वो सूद समेत वापस मिल जाएगा। इसके बाद स्माइल खुश हो जाती है और कहती है कि चलो भाई, सेफ्टी भी है, सिक्योरिटी भी। इतने में ही लिज भी वहाँ पर आ जाती है ताकि वो भी एक बॉयफ्रेंड को रेंट पर ले सके। इतने में ही उसे वहाँ पर एंट्री नहीं मिलती because उसके पास उसकी आईडी नहीं रहती। यहाँ पर वो सिक्योरिटी को मनाने की कोशिश करती है बट उसे पता चलता है कि वो सिक्योरिटी तो गे है, वो अंकल तो खुद अपने मेकअप में लगे हुए थे। इतने में ही उसे वहाँ पर कायरो दिख जाता है और कायरो की हेल्प लेती है। तो वो कहती है कि तुम यहाँ पर वेटर हो क्या? कायरो कुछ भी जवाब नहीं देता। इसके बाद उसे पैसे ऑफर करती है और कहती है कि वो कोई भी चीज़ फ्री में नहीं करे, क्या तुम मुझे पीछे के रास्ते से यहाँ पर एंट्री दिलवाओगे? कायरो कहता है कि फ्री में तो कोई काम नहीं होता। इसके बाद उसे काफ़ी सारे पैसे ऑफर करती है, वो कायरो मान जाता है। इसके बाद उसे पीछे के रास्ते से अंदर पहुंचा देता है। लिज भी मैनेजर से मिलती है और अपनी कंडीशन बताकर एक लड़की को रेंट पर ले लेती है। और स्माइल जब अंदर अपने रेंटेड बॉयफ्रेंड का वेट कर रही थी तब यहाँ पर उसके रेंट वाले बॉयफ्रेंड की एंट्री होती है और वो कोई और नहीं बल्कि बैट्स ही होता है और उसकी इकलौती बेस्ट फ्रेंड का क्रश। यहाँ पर बैट्स उससे काफ़ी फ्लर्ट करने की कोशिश करता है, तभी वो उसे दूर दूर भागती है और कहती है कि नहीं, ये सब ठीक नहीं है। तभी यहाँ पर बैट्स कहता है कि तुम्हें मैं पसंद नहीं हूँ तो तुम बॉयफ्रेंड चेंज भी कर सकती हो, ये कंडीशन में लिखा हुआ है, अगर तुम्हें बॉयफ्रेंड पसंद नहीं आया तो तुम उसे चेंज कर सकती हो। तभी यहाँ पर वो कहती है कि ऐसी बात नहीं है, दरअसल मेरी फ्रेंड तुम्हें बहुत पसंद करती है। तो वो कहता है कि अच्छा वो टेडी बियर वाली, तो वो बताती है कि वो कंगारू था।
तो ये उससे कहती है कि हम दोनों सेम स्कूल में पढ़ते हैं, तो उसे थोड़ी हेजिटेशन भी हो रही थी। यहाँ पर वो कहती है कि तुमने ये सब काम करना स्टार्ट क्यों किया? तो वो कहता है कि ये सब ज़रूरी नहीं है। स्माइल कहती है तो अब हम क्या करने वाले हैं? तभी बाज कहता है कि हम वो सब करेंगे जो एक कपल करते हैं, समझ ही गई होगी। तो ये उसे सब कुछ बताती है कि उसे दरअसल कायरो को इम्प्रेस करना है, वो वही वो लड़का है जिसने उसे रिजेक्ट कर दिया था, उसकी हार्ट बीट तेज़ करनी है। मैंने तुम्हें इसलिए हायर किया है ताकि तुम मुझे सब कुछ सिखा सको कि आखिर हम एक लड़के को खुद को पसंद कैसे करवा सकते हैं। तभी यहाँ पर बैट्स कहता है कि हाँ मुश्किल टास्क है बट हम करेंगे। इतने में ही लिज भी अपने रेंटेड बॉयफ्रेंड से मिलती है और वो कोई और नहीं कायरो ही होता है। यहाँ पर कायरो काफ़ी महंगी गाड़ी में उसे पिकअप करने के लिए आता है। लिज को उसके साथ काफ़ी अनकंफर्टेबल लग रहा था और कहती है कि मुझे तुम पसंद नहीं हो। अभी यहाँ पर कायरो कहता है कि मुझे एक चांस देकर तो देखो, तुम मुझे ना पसंद करो ऐसा चांस ही पता नहीं होता, मैं इतना परफेक्ट हूँ कि कोई भी मुझे आज तक रिजेक्ट नहीं कर पाया। लिज कहती है कि ये तुम्हारे बड़े बड़े सपने। इसके बाद वो लिज को अपनी कार में ड्राइव करता है और कहता है कि देखो तुम्हारे बॉयफ्रेंड ने तुम्हें चीट किया तो तुम उससे बदला लेना चाहती हो। तभी यहाँ पर लिज कहती है कि मैं अभी तक श्योर नहीं हूँ। तभी कायरो कहता है कि वो तुम्हारे ऊपर चीट कर रहा है और ये सब तुम्हें समझना चाहिए because हमारे फ़ोन कॉल भी नहीं उठाता। तभी लिज कहती है कि कहाँ ना मैं श्योर नहीं हूँ, लेकिन तुम मुझे टच भी नहीं कर सकते। पैट्स की बात करें तो उसे स्माइल अट्रैक्टिव से ज़्यादा क्यूट लग रही थी because उसकी जो हरकतें थी वो काफ़ी क्यूट थी। यहाँ पर बात उसके काफ़ी करीब आ जाता है। तभी स्माइल कहती है कि ओह हुआ, हार्ट बीट तेज़ हुई, देखो मेरी हार्ट बीट काफ़ी तेज़ हो गई, तुम्हारी भी हार्ट बीट तेज़ हुई। तभी यहाँ पर बैट्स कहता है कि ध्यान से सुनो, वो मेरी हार्ट बीट नहीं बल्कि तुम्हारी है, तुम्हारी हार्ट बीट तेज़ हुई है ना कि मेरी। तो कहती है कि अच्छा मतलब दोनों साइड की हार्ट बीट तेज़ होनी चाहिए तब काम बनता है ना। बैट्स कहता है कि एग्जैक्टली। इसके बाद स्माइल क्लब से बाहर निकलती है। यहाँ पर क्लब में काफ़ी सारी पार्टी चल रही थी, एक लड़की काफ़ी अच्छे से डांस कर रही थी। इतने में ही स्माइल भी उसे ज्वाइन कर लेती है। यहाँ पर वो लड़की स्माइल को स्टेज पर आने के लिए बोलती है। स्माइल को पता चलता है कि उसे यहाँ पर डांस करने पर दरअसल काफ़ी सारे पैसे मिल रहे हैं। इसके बाद वो कहती है कि ठीक है, वो डांस करने के लिए तैयार है। पता चलता है कि अगर उसे टेन रोज़ मिले तो वो जीत जाएगी और इसके बाद उसे सारे पैसे मिल जाएंगे। इसका तो डांस करती है बट उसका डांस उतना अच्छा नहीं था जितना वो लड़की कर रही थी। इसके बाद उसे रोज़ मिलते हैं। यहाँ पर जब रोज़ की काउंटिंग होती है तो दरअसल वो नाइन ही थे, एक ही कमी थी। यहाँ पर कायरो भी होता है। तभी कायरो उसके डांस को देख रहा था। तो रोज़ कंप्लीट नहीं हो पाती तो वो हार जाती है। यहाँ पर एक शराबी सा आदमी आकर कहता है कि ठीक है अब तुम हार गई हो तो तुम्हें रूल के हिसाब से अपनी शर्ट यहीं पर निकालनी होगी। तभी इसके बाद स्माइल काफ़ी ज़्यादा डर जाती है because इन सबके सामने वो ये सब कैसे करती। इतने में ही कायरो वहाँ पर आता है, वो उसे एक रोज़ देता है। इसके बाद उसके टेन रोज़ कंप्लीट हो जाता है और उसे ये सब नहीं करना पड़ता। यहाँ पर वो बंदा कायरो के उसको फेंक देता है और कहता है कि टाइम ओवर हो चुका है, अगर तुम पहले आ जाते तो बात बन जाती। तभी कायरो कहता है कि मैं पहले ही आया हूँ। यहाँ पर वो कहता है कि तुम्हें पता है मैं कौन हूँ। इतने में कायरो चुप हो जाता है और कहता है कि ठीक है रूल्स मतलब रूल्स। इसके बाद वहाँ से चला जाता है।
यहाँ पर स्माइल अकेली पड़ गई थी। इतने में ही बैट्स वहाँ पर आता है। यहाँ पर उस बंदे को फैटी बोलता है। इसके बाद उस स्टेज पर आकर अपनी शर्ट निकालकर उस मोटे बंदे के ऊपर फेंक कर चला जाता है और कहता है कि तुम एक बेचारी से लड़की को ऐसे बुली नहीं कर सकते, वो भी सबके सामने। बैट्स वहाँ से उसे बाहर लेकर आता है और गुस्सा करता है और कहता है कि मैंने तुमसे कहा था ना यहाँ से सीधे घर जाना, तुम्हें यहाँ पे जाने की ज़रूरत भी नहीं थी, because मुझे पता है तुम इस माहौल की नहीं हो और तुम ये सब कायरो के लिए कर रही हो। कायरो को वो लड़कियाँ बहुत ही ज़्यादा पसंद है जो कि अपनी बॉडी का शो ऑफ करें और बहुत ही ज़्यादा इंप्रेसिव हों और काफ़ी अट्रैक्टिव भी, वो तुम्हें पसंद नहीं करेगा। यहाँ पर स्माइल इस बात से रोई जा रही थी कि कायरो ने उसे ऐसे अजीब से डांस करते हुए देख लिया, अब तो वो उसे कभी भी पसंद नहीं करेगा। इसके बाद उसका रोना स्टार्ट हो जाता है। तभी बैट्स उससे कहता है कि तुम ऐसे रो नहीं सकती, मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं एक ख़राब इंसान हूँ। इसके बाद वो कहती है कि तो मैं क्या करूँ, मुझे रोना आ रहा है, क्या तुम मुझे चुप नहीं करवा सकते। इसके बाद बैच उसे गले लगा लेता है और कहता है कि मैं ऐसा अपनी सिस्टर के साथ करता था क्योंकि तुम मुझे उसकी याद ज़्यादा दिलाती हो। मैं जब उसके गले लगती है तो उसका रोना बंद हो जाता है और बाद वो कहती है कि हाँ ये काम करता है, मुझे गले लगाकर सही में चुप करा दिया और अब मैं काफ़ी अच्छा फील भी कर रही हूँ। तभी वो उसे बताता है कि ठीक है अब तुम घर कैसे जाओगी। इतने में ही वो कहती है कि टैक्सी से। तभी कहता है कि टैक्सी सेफ नहीं होती, तुम्हें एक लड़के से लिफ्ट मांगनी चाहिए, वो भी काफ़ी इंप्रेसिव तरीके से। तभी यहाँ पर वो यात्रा सीधा बैट्स भी अपनाती है और कहती है कि प्लीज़ मुझे घर छोड़ दो। तभी बैट्स कहता है कि ऐसे ऐसे तो कोई भी तुम्हें नहीं छोड़ेगा, थोड़ी प्यार से आंखों में आंखें डाल के थोड़ा फील लेकर बोलो। इसके बाद वो कायरो से काफ़ी अच्छे से बात करती है और कहती है कि प्लीज़ मुझे घर छोड़ दो, ये सब क्यूट ज़्यादा लग रहा था। तभी उसका क्यूट सा चेहरा देखकर इसके लिए मान जाता है और कहता है कि हाँ इतना भी बुरा नहीं था, पर तुम्हें थोड़ी और प्रैक्टिस करनी चाहिए। इसके बाद वो उसे अपनी बाइक पर बिठाकर उसके घर के बाहर छोड़ देता है। जब उसकी बेस्ट फ्रेंड वहाँ पर आ जाती है तो उन दोनों को छुपना भी पड़ता है। इसके बाद ओनी उससे उसके रेंटेड बॉयफ्रेंड के बारे में पूछती है। तभी वो कहती है कि वो वो तो कुछ खास नहीं था, मुझे पसंद नहीं आया और यार ये सब फालतू की चीज़ें हैं, हमें इन सब में नहीं पड़ना चाहिए। जबकि उसे तो काफ़ी मज़ा आ रहा था, बट उसे बताती कैसे कि तुम्हारा इकलौता क्रश मेरा वो बॉयफ्रेंड है जिसको मैंने रेंट पे लिया है। यहाँ पर हम लिज को देखते हैं जो कि वैट से मिलने के लिए वॉच खरीद रही होती है। इतने में ही कायरो वहाँ पर आ जाता है और कहता है कि तुम्हारा टेस्ट काफ़ी अच्छा है, बट तुम्हें उस बंदे पर इतना ट्रस्ट नहीं करना चाहिए, मुझे एक बार ट्राई कर कर तो देखो। तो वो कहती है कि मुझे तुम में कोई भी इंटरेस्ट नहीं है और मैं अपना रेंटेड बॉयफ्रेंड चेंज करने वाली हूँ, तुम जैसा लड़का बिल्कुल नहीं चाहिए। तभी कायरो कहता है कि मैंने एक बार कहा ना, मैं तुम्हें बिल्कुल भी डिसअपॉइंट नहीं करूँगा। यहाँ पर लिज उसमें बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं थी because वो सच में बैट्स को बहुत ही ज़्यादा पसंद करती थी। बैट्स और स्माइल को देखते हैं। यहाँ पर बैट्स स्माइल को उसी क्लब में लेकर आता है। यहाँ पर ये दोनों अकेले थे। इसके बाद बैट्स गेट बंद कर देता है और स्माइल के काफ़ी तक करीब था। यहाँ पर वो स्माइल के बाल भी खोल देता है। तभी स्माइल को लगता है शायद कुछ रोमांटिक होने वाला है। तभी यहाँ पर बैट्स कहता है कि मैं तुम्हारा लुक चेंज कर रहा हूँ because Cairo को वैसी लड़कियाँ ज़्यादा पसंद है जो काफ़ी शो ऑफ करें और काफ़ी ब्यूटीफुल भी हों, इसलिए पहले तो तुम्हें अपना लुक चेंज करना होगा, काफ़ी हॉट टाइप का बनना होगा। तो वो कहती है कि ओ तो ऐसी भी बात है। पर वो उसे बताता है कि हमें कैसे किस करना चाहिए। इतने में ही वो अपने ही लिप्स काट लेती है और उसके लिप्स से खून निकलने लगता है।
बैट्स कहता है तुम्हें बहुत कुछ है सिखाने को, तुम एक छोटी बच्ची की तरह हो। जब ये दोनों बाहर निकलते हैं तो यहाँ पर, पर स्माइल वही वाला पैतरा फिर से बैट्स पे अपनाती है और उसे लिफ्ट मांगती है। तो ये बैट्स उसकी प्यारी सी स्माइल लेकर पिघल तो जाता है, पर जब उसे पता चलता है कि आखिर टाइम क्या हुआ है, इसके बाद वो भागता है लिज से मिलने के लिए। यहाँ पर वो उसकी बाइक भी आज उसका साथ नहीं देती, दरअसल वो चल भी नहीं रही थी। तभी हम स्माइल को देखें जो कि रास्ते पर जा रही थी और आज बैट्स ने उसे लिफ्ट नहीं दी थी और इतनी रात में उसे टैक्सी भी नहीं मिल रही थी। तभी एक, एक शराबी उसके पीछे पड़ जाता है। यहाँ पर स्माइल उससे बचकर भागती है। तभी बैट्स भी लिज से मिलने के लिए जा रहा था। यहाँ पर लिज भी उसका वेट कर रही थी, साथ में उसके साथ कायरो भी था कि अगर कोई दिक्कत आए तो वो लिज को डिफेंड कर सके। यहाँ पर लिज भी उसका वेट करते करते थक जाती है। इसके बाद वो बैट्स को कॉल करती है और कहती है कि तुम कहाँ पर हो। तो ये बैट्स कहता है कि खराब हो गई है, मैं जल्दी आ जाऊँगा, चिंता मत करो। इतने में ही जब वो लिज से मिलने के लिए जा रहा होता है तो रास्ते में में उसकी बाइक फिर से बंद पड़ जाती है। इतने में ही उसे स्माइल की आवाज़ आती है जो कि हेल्प हेल्प के लिए चला रही थी। शराबी बंदा उसके अभी तक पीछे था। बैट्स वहाँ पर रुक जाता है और इसी के साथ हमारा ये पार्ट यहीं पे खत्म होता है। सो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के साथ and thank you so much guys for watching.